दो अक्टूबर 2014 को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वक्ष भारत मिसन की सुरुआत की इसका लक्ष था कहीं भी लोग खुले में सौच ना करें मतलब हर घर में सौचा ले हो और हर गली में सफाई क्योंकि 2 अक्टूबर 2019 तक देश को पूरी तरह से सौच मुक्त करना है उफ अब परिशान मत हो ये कि कोई देश सौच मुक्त कैसे हो सकता है इसका मतलब खुली जगा में सौच ना करें अब क्या करें नाम में ही इतनी कनफ्यूजन है खेर जब इस योजना की सुरुवात हुई थी तब मुझे याद है कि रोज के अख़वार में कोई न कोई प्रतिश्ठित लोग झारू लिये दिखी जाते थे पर सफाई के लिए नहीं फोटो जो खिचवानी थी जैसे हमारे प्रधान मंत्री जी जिन्होंने वारा नसी केक गंगा नदी के असी घाट पर फारवा चलाया था तो भगजन भी चल दिये उसी रापर इस मिसन को पूरा करने के लिए 2017-18 में 13,948 करोर रुपे सुक्ष भारत ग्रामीन बजट पास हुआ सुनकर मन को तसल्ली होती है कि वाह कोई तो देश के लिए कुछ अच्छा कर रहा है अब जब हम आधा सफर पूरा कर चुके मतलब 2019 से दो कदम दूर मतलब दो साल ही तो पीछे हैं तो हम भी चल दिये गाउं के चक्कर लगाने हमारे सुक्ष भारत के दर्सन करने लेकिन ये क्या गाउं में पहुचने के बाद तो हमारे होसी उड़ गए नहीं समझे आप खुद ही देख लीजे हैं बहुत से आदमी लख रहें बहुत से लख रहें हम कहों लोग कस रचाही कि हम कम सकम टटी मैदान अपने सुचालम जाए अगर साड़क में कहीं पाद है तो पूलिस पकर के लिए जाती है कहे दहें कि यहां रोड में मत लेटिंग हो गाउं ही नहीं अब इसकूल भी देख लीजे नहां कर सोचालम जीदी भरा रहता है अगर जिसके को पेट ये बच्चों को छूट जाने बच्चों को पेट खराब हो जा तो बहुत है हमें दूर जाना पड़ता है मैंना का गंदा पानी सब लेटरिंग में जाता है तो पीछे जाना पड़ता है सोचाले हो नहो पर हिदाइश जरूर मिलती है तो जैसे आप ही जा टीम आई है बाहर से वो रूक लगाए हैं तो आप पिर कहा जाते हैं अब रूख लगा में चार नहीं लगा में बाहर तो जाने जाने हैं जब तक बनी ने गाए अगर पैसा हमारे पास होता तो हम लोग पहले से ना बनवा लेते के रहते के बारह जार आ रहा है परधानी बनवाएंगे कुछ गाहों में सौचाले तो बने हैं पर किस हाल में कितने साल बीत गया पान साल बीत गया सौचाले बनवाएंगे कि यूज की है काभी नहीं इस देवाल भी खड़ी हो गई इसमें जब गढ़ा नहीं है तो कैसे उज किया जाए हम लोगों के तब आना हुआ था धरती पाकड़ने देवाल कि गिर गई है कोई मसाला उसाला कोई ठोस नहीं लग दर इटा बना था के वाल दूज इंटा था तो ओडियाफ गाओं भी चलते हैं कभी ये गाओं ओडियाफ हुआ था ये लगभख हुए ठंडी महीने में ये दस महीने के लगभख हुआ था उस समय ड्यूटी एतनी तेजी से इसको लिया गया इतना उसा था गाओं हम लोगों में सालसत जी की भी सुनी लीजिए सब्सक्राइब के अंतरगत ओडियव भी हो रहे हैं बाकी लेकिन इस सवेज और चला है पुरा पूरे पक्वारत चला है जिसे तो इस अवियान को लिया गया है जिसने कई गाओं में लोग अपना जापता करने का काम कर रहे हैं जाहां भी रहें सवह भी सफाइब कर रहे ह कि लोग बाहर जाते हैं कुछ आर्थिक यहां की इसी ती यहां उसे कार्ट से भी लोग अपना सवचाने घर में नहीं बना पाते थे इसने सरकार नोगों के पास खाने के लिए पैसा नहीं है तो किस तरह से इस पैसा नहीं है 6,000 उपिया जा रहा है कि आप गड़्दा खो है कि हम सब करों सर्कार में लच रखा है कि हम आगावी इसी मतलब मार्च के हम अठारा तक काफी गाओं कर लेंगी जनपत के और आगे अठारा के जो अक्टूबर आ रही है उसमें पूरा जनपस ओडियोफ हो जाए ऐसी हुजना है यहां इसमें भी कई गाओं हुए हैं औ और आगे उसकी पूरी ओजरा गया तो अडियाप का मतलब क्या हुआ तो अडियाप का मतलब है खाना पूर्ति प्रदान जी ने लिखेद दे दिया वहां लिखेद पहुँच गया ओडियाप हो गया आज तक कोई जाच नहीं हुई नो कोई इंक्लाइरी हुई कागाज में अब आप ही बताईए हमारे प्रधान मंत्री क्या गांधी जी के एक सो पच्चासवी जयनती पर उन्हीं स्वक्ष भारत का उपहार दे पाएंगे